बिग बॉस के घर में बीते दिनों खुब ड्रामा देखने को मिला जहां एक तरफ दिपिका ककर ने अनूप और जसलीन की जोड़ी में दरार डाल दी वहीं रोमिल और सुर्भी की जोड़ी ने घर में दोबारा एंट्री मारी बता दें की बीते दिन बिग बॉस ने सभी घरवालों को नॉमिनेशन का टास्क दिया बिग बॉस के दिये इस टास्क में सभी सिंगल्स किटनैपर के तौर पर एक एक करके हर एक जोड़ीदार पर हमला बोलेंगे जो भी उनको दिया हुआ काम पूरा नहीं करेगा वो सीधा अपनी जोड़ी के साथ 9 मिनिट हो जाएगा बता दें की दिपिका ने अनुप जलोटा को किटनैप करके जसलीन से उनके सारे कपड़े और मेकप डिस्ट्रॉई करने को बोला जिसके बाद जसलीन ने दिपिका को समझाया भी कि मैं ये सब नहीं कर सकती लेकिन दिपिका नहीं मानी बीच में जसलीन ये काम करने के लिए हाम ही भर देती है लेकिन बाद में वो गिव अप करने का मन बना लेती है वही अनूप जसलीन के फैसले को सुनकर दंग रह जाते हैं कि वो कपड़े और मेकप के लिए उन्हें खत्रे में डाल देती है वही आज के अपिसोड में आप देखेंगे कि अनूप और जसलीन की जोड़ी तूटने के कगार पर आ जाएगी प्रीकैप में अनूप जसलीन से कहते हैं कि मुझे दुख हुआ कि तुमने एक अपड़ो और मेकप को तबज्यो दी जसलीन उनकी बाते सुनकर रोती हुई नज़र आई लेकिन फिर भी अनूप ने कहा कि मैं आप जोड़ी तोड़ रहा हूँ और अब मैं शो में अकीला ही रहूँगा इसका मतलब अनूप जलोटा ने जसलीन से ब्रेक अप कर लिया है खेर देखने वाली बात तो अब ये होगी कि आने वाली दिनों में अनूप और जसलीन की ये जोड़ी टूट जाएगी या नहीं वैसे आपकी इस पर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बिग बॉस से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रही हमारे साथ झाल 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 झाल